हे गाइस, कैसे हो आप लोग। आज हमारे पास है Oppo A3 Pro 5G। आज इस वीडियो में इस फोन का टॉप 10 अमेजिंग फीचर्स के बारे में बताऊंगा। इस फोन में कोई भी एप्लीकेशन को पासवर्ड के जरिए लॉक कर पाओगे। सेटिंग के अंदर आप लोगों को आ जाना है, सिक्योरिटी का ऑप्शन दिखाई देगा। सबसे नीचे यहाँ पे ऐप लॉक का ऑप्शन दिखाई देगा, ऐप लॉक को ऑन कीजिए। सेटिंग के अंदर जाके दोस्तों आप लोग यहाँ पे डिफरेंस डिफरेंस पासवर्ड को क्रिएट कर सकते हो। कोई भी नेम यहाँ पे डाल देना, रिसेट के टाइम में एक काम में आता है और आप जो भी चाहो एप्लीकेशन को यहाँ से लॉक कर पाओगे। अभी देखिए ऐप मार्केट को मैं ओपन करने जाऊंगा तो मुझसे पासवर्ड मांगेगा। जब तक मैं पासवर्ड नहीं डालूंगा तब तक ऐप मार्केट ओपन ही नहीं होगा। जब भी आप लोग न्यू फोन खरीदते हो ना, यहाँ पे इंटरनेट स्पीड मीटर शो नहीं करता है। उसको इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर आना है, नोटिफिकेशन स्टेटस बार के अंदर यहाँ पे स्टेटस बार का ऑप्शन दिखाई देगा। रियल टाइम नेटवर्क स्पीड को इनेबल कर दीजिए। इस फोन के लॉक स्क्रीन में ना हर एक नोटिफिकेशन शो करता है। प्राइवेसी के लिए बहुत बड़ा इशू है। इसके सॉल्यूशन के लिए सेटिंग के अंदर नोटिफिकेशन के अंदर लॉक स्क्रीन के अंदर आ जाइए, शो लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन को डिसेबल कर दीजिए। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे कोई भी नोटिफिकेशन शो नहीं करेगा लॉक स्क्रीन में। होम स्क्रीन में ना एक साइड बार मिलता है, बाय डिफॉल्ट वो बंद ही रहता है। उसको इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर स्पेशल फीचर्स के अंदर यहाँ पे स्मार्ट साइड बार का ऑप्शन दिखाई देगा। सबसे पहले इसको इनेबल करना होता है और यहाँ पे स्वाइप करोगे देखिए एक साइड बार खुल के आ जाता है। यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन, बहुत सारे शॉर्टकट दिखाई देता है। एडिट के ऊपर टैप करोगे बहुत सारे एप्लीकेशन को ऐड करके यहाँ पे आप लोगों को शो करेगा और यहाँ से ही दोस्तों तुरंत तुरंत कोई भी एक्टिविटी कर सकते हो। फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करके रिसेंट मेनू में आ जाइए दोस्तों, थ्री डॉट के ऊपर टैप करके यहाँ पे आप लोगों को फ्लोटिंग विंडो के ऊपर टैप करना होगा। मिनी विंडो है, सिंगल टैप करने से फ्लोटिंग विंडो में ओपन हो जाता है। यहाँ पे टैप करके कहीं भी मूव करवा सकते हो। यहाँ से दोस्तों आप लोग छोटा या बड़ा कर सकते हो। फुल स्क्रीन में भी यहाँ से कन्वर्ट कर पाओगे। यहाँ पे भी फुल स्क्रीन का ऑप्शन दिया है। क्रॉस के ऊपर टैप करोगे गायब हो जाएगा। कोई भी एप्लीकेशन को हाइड भी कर सकते हो। सेटिंग के अंदर आना है, सिक्योरिटी के अंदर आप लोगों को आ जाना है। सबसे नीचे यहाँ पे हाइड ऐप का ऑप्शन दिखाई देता है। पासवर्ड के ऊपर टैप करके पासवर्ड डाल दीजिए। यहाँ से कोई भी एप्लीकेशन को हाइड कर पाओगे। मैं यहाँ से कैलेंडर को हाइड करता हूँ। सेटिंग में जाके ना एक एक्सेस कोड डाल देता हूँ। यहाँ पे मैं एक्सेस कोड डाल लेता हूँ और टिक कर देता हूँ। देखिए हिडन एप्लीकेशन यहाँ पे भी आके चेक कर सकते हो। अगर आपको तुरंत तुरंत ही चाहिए तो डायलर के अंदर आप लोगों को आ जाना है और मैंने जो पासकोड डाला था या आप जो पासकोड सिलेक्ट करके रखोगे वो पासकोड यहाँ पे डाल दीजिए। देखिए हिडन एप्लीकेशन खुल के आ जाएगा। यहाँ से ही दोस्तों हिडन एप्लीकेशन को आप लोग मैनेज कर पाओगे। इस फोन में स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। सेटिंग के अंदर आप लोगों को आना है और यहाँ पे आप लोगों को स्पेशल फीचर्स के अंदर आ जाना है। एडिशनल सेटिंग के अंदर आना है। यहाँ पे आप लोगों को जेस्चर्स एंड मोशन का ऑप्शन दिखाई देगा, स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स का ऑप्शन दिखाई देगा। इसको इनेबल कर दीजिए, स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स इनेबल हो जाएगा। वो लिखोगे देखिए कैमरा ओपन हो जाएगा। यहाँ पे वी लिखोगे लॉक स्क्रीन में तो फ्लैश लाइट ओपन हो जाएगा। नीचे में तरह तरीके का ऑप्शन दिया है। इनमें से कोई भी शॉर्टकट को यूज करके कोई भी एप्लीकेशन को शॉर्टकट में डाल सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे डब्ल्यू को सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे रिकॉर्ड के जगह में मैं यहाँ पे आदर्श किसी भी एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पे यूट्यूब को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अभी देखिए लॉक स्क्रीन में जाके अगर मैं डब्ल्यू ड्रॉ करूंगा तो यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली यूट्यूब ओपन होके आ चुका है और यहाँ से ही दोस्तों आप लोग यूट्यूब वीडियो वगैरह चेक कर पाओगे। और हाँ दोस्तों, अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो क्या कर रहे हो यार, जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल में क्लिक करना ताकि हर एक नोटिफिकेशन जल्दी जल्दी आपके फोन में ही आ जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं। होम स्क्रीन में डबल टैप करोगे स्क्रीन का जो लाइट है बंद हो जाता है, फिर से डबल टैप करोगे स्क्रीन का जो लाइट है वाइक अप हो जाता है। ये फीचर्स बाय डिफॉल्ट बंद ही रहता है। इसको इनेबल करने के लिए होम स्क्रीन में दो फिंगर से पिंच कीजिए, मोर सेटिंग के अंदर आइए। यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को डबल टैप टू लॉक और यहाँ पे आप लोगों को डबल टैप टू वाइक और टर्न ऑफ स्क्रीन, ये दो फीचर्स को इनेबल करना होगा। असिस्टिव बल्ब का ऑप्शन भी देखने को मिलता है दोस्तों। सेटिंग के अंदर आप लोगों को आ जाना है और यहाँ पे एडिशनल सेटिंग के अंदर आना है। असिस्टिव बल्ब का ऑप्शन दिखाई देगा, इसको इनेबल कर दीजिए। एक बल्ब जैसा खुल के आएगा, सिंगल टैप करोगे बैक हो जाता है, डबल टैप करोगे यहाँ पे रिसेंट मेनू में आ जाता है, टैप करके होल्ड करके रखोगे होम स्क्रीन में आ जाता है। लेकिन दोस्तों आप चाहो तो इस मेनू को चेंज भी कर पाओगे, तो इसके लिए असिस्टिव बल्ब के अंदर टैप मेनू कर दीजिए। अभी आप टैप करोगे मेनू खुल के आएगा। इवन दोस्तों यहाँ पे आके होम स्क्रीन की जगह में आप चाहो तो तरह तरीके का ऑप्शन है, चेंज भी कर पाओगे। देखिए होम स्क्रीन था, अभी नोटिफिकेशन ड्रॉयर खुल के आ चुका है। देखिए होम स्क्रीन में बहुत सारे एप्लीकेशन रहता है, अगर आप एक हाथों से फोन को इस्तेमाल कर रहे हो, ए उंगली यहाँ तक पहुंच नहीं पाता है, तो इसका भी सॉल्यूशन है। इस साइड से स्वाइप करोगे सारी एप्लीकेशन एक ही जगह में आ जाएगा, यहाँ से कोई भी एप्लीकेशन को एक्सेस कर पाओगे। बाय डिफॉल्ट ये फीचर्स बंद रहता है, इसको इनेबल करने के लिए होम स्क्रीन में दो फिंगर से दोस्तों पिंच कीजिए, यहाँ पे आप लोगों को सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा और यहाँ पे आइकन पुल डाउन जेस्चर्स के अंदर आके इस ऑप्शन को इनेबल कर दीजिए। वीडियो अगर अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो में।